Hey guys, welcome in our channel. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। एक और नए वीडियो के साथ आपको हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज आज हम लोग आज का वीडियो में हम लोग पांच प्रकार के Sentence सीखेंगे जो अक्सर बोले जाते हैं। वो इस प्रकार होंगे, जैसे मान लीजिए कि अक्सर हम सुनते हैं कि कुछ भी कहो वह बहुत अच्छा है, कुछ भी कहो तुम बहुत शैतान हो। तो कुछ भी कहो आ रहा है ना, इसी को अंग्रेजी में हम कैसे बोलेंगे? मुझे ऐसा लगता है कि वह चोर है, मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ कोई है, मुझे ऐसा लगता है कि कोई आ रहा है, तो मुझे ऐसा लगता है, कैसे बोलेंगे? नेक्स्ट वाला है गाइज, जैसे ऐसे ही काम करते रहो, ऐसे ही मुस्कुराते रहो, ऐसे ही मेहनत करते रहो, इस तरह से बहुत सारे बोले जाते हैं। और भी है जैसे सच तो यह है कि हमारा देश भ्रष्टाचार से मजबूर है, सच तो यह है कि गरीब पैसे के बिना नहीं पढ़ पाता है, तो सच तो यह है। गाइज ऐसे Sentence को हम कैसे बोलेंगे और ऐसे अगर बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे, ठीक है। और भी है जैसे थोड़ा-थोड़ा करके पैसे बचाना सीखो, थोड़ा-थोड़ा करके अंग्रेजी बोलना सीखो। तो गाइज थोड़ा-थोड़ा करके, सच तो ये है कि कुछ भी कहो, मुझे ऐसा लगता है। गाइज इस तरह से जो वर्ड आ रहे हैं, वोकैबुलरी आ रहे हैं, उनको हम कैसे बोलेंगे? तो आज के वीडियो में फुल डिस्कस हम लोग इसी पे करेंगे। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा तो ही आपको समझ में आएगा कि हम अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे। और हाँ, अगर चैनल पे आप नए हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी इस चैनल पर लेटेस्ट वीडियो आए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन हो आप तक पहुंचे। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं।
Please subscribe my channel for latest video.
Welcome back. तो गाइस सबसे फर्स्ट वाला है कुछ भी कहो। अक्सर बोलते हैं कि कुछ भी कहो, ऐसा है तो वैसा है। तो अगर हमको बोलना होगा कि कुछ भी कहो तो इसको हम लोग कैसे बोलेंगे? तो इसको बोलेंगे कुछ भी कहो का व्हाट एवर यू से। क्या बोलेंगे? व्हाट एवर यू से। जैसे एग्जाम्पल है कि कुछ भी कहो उसने मेहनत बहुत की है, व्हाट एवर यू से। कुछ भी कहो का अंग्रेजी क्या होता है? व्हाट एवर यू से। अब आगे बोल देंगे उस, उसने मेहनत बहुत की है, तो क्या बोलेंगे? He has work hard a lot, he has work hard a lot. Whatever you say he has work hard a lot. इस तरह से हम बोल सकते हैं। गाइज नेक्स्ट एग्जांपल है कुछ भी कहो वह कभी झूठ नहीं बोलता। अक्सर बोलते हैं कि कुछ भी कहो वह झूठ नहीं बोलता, तो कुछ भी कहो क्या बोलेंगे? व्हाट एवर यू से he never tells a lie. Whatever you say he never tells a lie. कुछ भी कहो वह बहुत सुंदर है। अब इसको कैसे बोलेंगे, आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। गाइज नेक्स्ट वाला है मुझे ऐसा लगता है। गाइज नेक्स्ट वाला है मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। इसका जो होता है इसको हम कैसे बोलेंगे, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। इसको है जैसे मान लीजिए कि हम बोलते हैं ना कि मुझे ऐसा लगता है वहां कोई है, मुझे ऐसा लगता है कोई आ रहा है, इसको कैसे बोलेंगे, तो इसको हम बोलेंगे मुझे लगता है। मुझे लगता है, है का अंग्रेजी जो होता है वो होता है it's seems to me, it seems to me, it seems to me. अब चलिए Sentence में इसको यूज करके देखते हैं कि Sentence में कैसे आएगा। जैसे मान लीजिए मुझे ऐसा लगता है कि वहां कोई है, मुझे ऐसा लगता है कि वहां कोई है। It seems to me there is someone there, it seems to me there is someone there. Next वाला एग्जांपल है गाइज, मुझे ऐसा लगता है कोई हमारा पीछा कर रहा है, मुझे ऐसा लगता है कोई हमारा पीछा कर रहा है, तो मुझे ऐसा लगता है क्या बोलेंगे, it seems to me someone is following us, it seems to me someone is following us. Guys एक और है, जैसे मान लीजिए मुझे ऐसा लगता है हमें गोवा जाना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है हमें गोवा जाना चाहिए। अब इसको कैसे बोलेंगे, जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। गाइज नेक्स्ट वाला है कुछ भी काम करते रहना, ठीक है, कुछ भी काम करते रहना। जैसे होगा कि पढ़ते रहो, खेलते रहो, इसी तरह से मेहनत करते रहो, ठीक है, इसी तरह से काम करते रहो, इसी तरह से पैसे बचाते रहो, तो यानी कोई भी काम हमेशा करते रहना, ठीक है। तो उसको हम कैसे बोलेंगे, सिंपल सी बात है, सबसे पहले आपको लगाना है कीप ऑन, और उसके बाद जो भी मेन वर्ब आएगा उसको वी फोर फॉर्म लगाना है, keep on plus V four. जैसे मान लीजिए कि ऐसे ही मुस्कुराते रहो, ऐसे ही मुस्कुराते रहो, तो इसको हम बोलेंगे keep on smiling like this. ऐसे ही मुस्कुराते रहो, keep on smiling like this. ऐसे ही पैसे बचाते रहो, तो क्या बोलेंगे हम लोग, बोलेंगे keep on saving money like this, keep on saving money like this. ऐसे ही मेहनत करते रहो। अब इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे, आप जल्दी से क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। तो गाइज नेक्स्ट वाला है सच तो यह है कि, अब सच तो यह है कि इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे, अक्सर बोलते हैं कि सच तो यह है ना वह बहुत कमीना है, सच तो यह है ना कि हमारा देश भ्रष्टाचार से जूझ रहा है, सच तो यह है कि वह लड़का बहुत मेहनती है। तो ऐसे Sentence को गाइज हम कैसे बोलेंगे, तो यहां पर जो है सच तो यह है कि इसको बोलते हैं as a matter of fact, As a matter of fact, सच तो यह है कि। अब चलिए इसी को एग्जाम्पल में हम देखते हैं कि एग्जाम्पल में कैसे आएगा। जैसे कि सच तो यह है कि वह बहुत कमीना है, सच तो यह है कि वह बहुत कमीना है। अब इसको हम कैसे बोलेंगे? सिंपल सी बात है, आप बोलिए सच तो यह है कि, इसका अंग्रेजी का होता है as a matter of fact that, सच तो यह है कि as a matter of fact that वह बहुत कमीना है, he is such a bastard. तो पूरा हमको बोलना होगा कि सच तो यह है कि वह बहुत कमीना है, तो हम क्या बोलेंगे? As a matter of fact that he is such a bastard, as a matter of fact that he is such a bastard. सच तो यह है कि मेरे पास कुछ कहने को नहीं है, सच तो यह है कि मेरे पास कहने के कुछ है ही नहीं। क्या बोलेंगे? As a matter of fact that I have nothing to say, as a matter of fact that I have nothing to say. तो गाइज इस तरह से बहुत सारे Sentence आ सकते हैं, जैसे सच तो यह है कि मैं सिर्फ उससे प्यार करता हूं, सच तो यह है कि मैं सिर्फ उससे प्यार करता हूं। अब इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे, जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। चलिए गाइज नेक्स्ट वाला चलते हैं, जो आज का टॉपिक में सबसे लास्ट वाला है, वो है थोड़ा थोड़ा करके। हम लोग बोलते हैं ना कि थोड़ा थोड़ा करके पैसे बचाओ, थोड़ा थोड़ा करके अंग्रेजी सीखो, थोड़ा थोड़ा करके वह ठीक हो रहा है। तो थोड़ा थोड़ा करके इसका क्या होता है? सिंपल सी बात है, थोड़ा थोड़ा करके इसका अंग्रेजी जो होता है वो होता है बीट बाय बीट। क्या बोलेंगे? Bit by bit. एग्जाम्पल है, वह थोड़ा थोड़ा करके पैसे बचाने लगा। अब इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे? सिंपल सी बात है, he started saving money, he started saving money bit by bit. वह पैसे बचाने लगा, ही स्टार्टेड सेविंग मनी का थोड़ा थोड़ा करके ना, तो थोड़ा थोड़ा करके क्या बोल देंगे? बीट बाय बीट, यानी कि वह थोड़ा थोड़ा करके पैसे बचाने लगा। इसको हम बोलेंगे he started saving money bit by bit. Next वाला एग्जांपल है गाइज, थोड़ा थोड़ा करके मुझे सब समझ में आने लगा है, थोड़ा थोड़ा करके मुझे सब समझ में आने लगा है। सिंपल सी बात है, हम बोल देंगे I began to understand everything, I began to understand everything bit by bit, I began to understand everything bit by bit. तुमने थोड़ा थोड़ा करके सब कुछ खरीद लिया, तुमने थोड़ा थोड़ा करके सब कुछ खरीद लिया। अब इसको कैसे बोलेंगे, जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। तो गाइज हमने आज कितना देखा, पांच ऐसे Sentence देखे जो एडवांस English में यूज किए जाते हैं, जो डेली यूजेज हम लोग बोलते हैं। तो I hope कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो। और हाँ, अगर ये आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इस तरह से इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।